दोस्तों एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल पर। फाइनली Realme ने realme X7 5G users के लिए Android 11 की stable update रोल आउट करना शुरू कर दिया है। अब आप सोच रहे होंगे कि कल ओपन बीटा एप्लीकेशन आई थी और आज जो है stable update कहाँ से आ रही है, तो जी नहीं दोस्तों, यही stable update है। और कैसे ये stable update है और कैसे आपको बिना फॉर्म फिलअप किए ही मिलेगी ये अपडेट, आज के इस वीडियो में हम डिटेल्स में बताएंगे आपको। आपको अपडेट करना चाहिए या फिर नहीं करना चाहिए ये भी आगे हम डिस्कस करेंगे। तो चलिए बिना देरी किए वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों कल Realme ने realme X7 users के लिए open beta application form release करी, जिसमें यूज़र्स को ओपन बीटा के लिए apply करना है और उसके बाद उनका एप्लीकेशन जो है अंडर रिव्यू जाएगा, फिर उसके बाद अप्रूव होगा। रिजेक्ट किसी भी यूज़र का नहीं होगा और उसी दिन आपको अपडेट मिल जाएगी जैसे ही आप apply करते हैं। लेकिन दोस्तों यहाँ पर हम आपको बता दें कि अगर आप apply ना भी करते हैं ना तो ये वाला अपडेट मिलेगा। कैसे मिलेगा चलिए आपको बता देते हैं। सबसे पहली बात कि यहाँ पर Realme ने इस अपडेट के लिए क्या टर्म एंड कंडीशंस रखे हैं ये पहले देख लीजिए। ओपन बीटा एप्लीकेशन के लिए इन्होंने कहा है कि आपका जो फ़ोन है वो फ़िलहाल अगर ए फोर्टीन पे है, ए सिक्सटीन पे है, या फिर ए सेवेंटीन पे है, या फिर ए एटीन पे है, या फिर ए ट्वेंटी पे है, कोई पे भी है तो आप apply कर सकते हैं। इसका सीधा मतलब यही हुआ कि अब तक जो ओपन बीटा या फिर बीटा एप्लीकेशन apply होती थी वो लेटेस्ट वर्जन पे apply होती थी, लेकिन इस बार ऐसा नहीं है। जो भी वर्जन आपके फ़ोन में है उसमें ये ओपन बीटा एप्लीकेशन फॉर्म आपको दिखाई देंगे। लेकिन अगर आप इस फॉर्म के लिए apply नहीं भी करते हैं तो ये अपडेट मिलेगी, क्योंकि यहाँ पर देख सकते हैं आप Realme ने साफ तौर पे कहा है कि बीटा वर्जन जो है जो apply करेंगे उनको तो रोल आउट किया ही जाएगा, लेकिन अगर इसमें कोई बग्स नहीं होती है, कोई मेजर बग्स नहीं होती है, तो इसी को स्टेबल के तौर पर रोल आउट कर दिया जाएगा। यानी कि इस वाले अपडेट में कोई मेजर बग्स है ही नहीं और ये आपके फ़ोन तक बिना apply किए ही पहुंच जाएगी, लेकिन इसमें दो चार दिनों का वक्त लग सकता है। अब बात करते हैं कि जो यूजर्स बीटा एप्लीकेशन ले चुके हैं उनका क्या, तो जो यूजर्स बीटा एप्लीकेशन ले चुके हैं उनको ये वाला अपडेट नहीं मिलेगा, उनको एक छोटा सा अपडेट मिलेगा जो कि उनके बीटा वर्जन को भी स्टेबल कर देगा। यानी कि जो, जो यूजर्स अभी Android 10 पे हैं तो उनको 11 मिलेगी, स्टेबल हो जाएगी, और जो अभी 11 पे ही है तो उनको भी एक अपडेट मिलेगी जो कि उसे स्टेबल कर देगी। उसके बाद से बीटा यूज़र हो या फिर स्टेबल यूज़र हो, सबको एक ही साथ अपडेट दिया जाएगा। तो आप जल्दी से चाहते हैं अगर ये stable update तो बीटा के लिए apply कर दीजिए, और apply करने की प्रोसेस काफ़ी सिंपल है। चलिए आपको एक बार बता भी देते हैं क्विक रिव्यू में। यहाँ पर आपको फ़ोन के सेटिंग्स में जाना है, सॉफ्टवेयर अपडेट सेक्शन में जाएंगे, वहाँ पर ऊपर में राइट साइड में आपको सेटिंग्स जैसी आइकॉन दिखाई देगी, उस पर आपको क्लिक करना है। फिर ट्रायल वर्जन आपको दिखाई देगी, उस पर क्लिक करेंगे, फिर ओपन बीटा लिखा हुआ आ जाएगा, उस पर टैप करेंगे तो एक एप्लीकेशन फॉर्म खुलेगी जहां पे आठ सेकंड तक का आपको वेट करना है।
और जब तक आठ सेकेंड होगी आपको नीचे में अप्लाई नाउ वाली जो पेज है वो हाईलाइट हो जाएगी। उसके बाद आपको कोई भी मोबाइल नंबर या फिर ईमेल आईडी डाल के सबमिट कर देना है और जैसे ही सबमिट करेंगे आपका अंडर रिव्यू जाएगा। उसी दिन हो सकता है आपका जो है अप्रूव भी हो जाए और उसी दिन आपको ये अपडेट भी मिल जाए। तो आप किसी भी तरह से अपडेट कर सकते हैं। ओपन बीटा के लिए अप्लाई करिए या फिर आप थोड़ा सा इंतजार करिए, दो तीन दिनों के अंदर ही stable update आपको पुश कर दिया जाएगा। तो ओवरऑल ये थे realme X7 में मिलने वाले Android 11 के stable update की जानकारी। उम्मीद है कि आपको वीडियो पसंद आए होंगे। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। किसी भी हेल्प के लिए या फिर किसी भी तरह की जानकारी के लिए आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन में वीडियोज़ को चेक कर सकते हैं या फिर आप कमेंट सेक्शन में कोई भी हेल्प ले सकते हैं। हम मिलेंगे किसी नई वीडियो में, हमें दीजिए इजाज़त। Thank you.